परिस्थिति में बहुत सारे जगहों से सदस्यों का कॉल भी आया, मैसेज भी आया कि सर हम लोग को एक भी योजना का काम नहीं मिल रहा है। तो जान लीजिए इसके इसके पीछे का राज क्या छुपा हुआ है, क्या हो चुका है, यानी कि उनासी हजार से अस्सी हजार पंचायतों में मात्र वार्ड क्रियान्वयन एवं प्रबंधन समिति का गठन हुआ है। सचिव जी का, चाहे कहीं के भी पंचायत सचिव जी है, अपने आप को एक सरकारी डीएम पदाधिकारी, डीएम लेवल के पदाधिकारी से भी बड़ा समझते हैं। बीस हजार ऐसे जगह पे है जहां पे क्या खाता बदलने की प्रक्रिया नहीं आया है, खाता अभी तक बदला नहीं गया है। के चक्कर में जो है ना अभी चालीस हजार पंचायतों में जो है ना यानी कि वार्ड क्रियान्वयन एवं प्रबंधन समिति का गठन नहीं होने दे रहे हैं। करके क्या कीजिए, आंदोलन करने का काम कीजिए, धरना देने का काम कीजिए।
हेलो फ्रेंड, नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे Everest coaching centre YouTube channel में। देखिए आज हम आपको बताएंगे कि वार्ड स्तर की जो सरकार है ना, इसको जो है किसी भी प्रकार का योजना का लाभ क्यों नहीं मिल रहा है। अभी जो वर्तमान परिस्थिति में है, बहुत सारे जगहों से सदस्यों का कॉल भी आया, मैसेज भी आया कि सर हम लोग को एक भी योजना का काम नहीं मिल रहा है। तो जान लीजिए इसके इसके पीछे का राज क्या छुपा हुआ है, यह किस प्रकार की मुखिया जी और पंचायत सचिव की साजिश चल रही है, और इस पर उतने बड़े से बड़े पदाधिकारी, पंचायती राज विभाग के निदेशक आईएएस रंजीत कुमार सिंह जी को, यानी कि यह सब लोग क्यों इस बातों को लेकर के चुप है, यह बातों को समझ लीजिए। सरकार की तरफ से जबकि पूरी तरीके से चिट्ठी निकाल दी गई है, पूरे तरीके से नोटिस जारी कर दिया गया है, लेकिन फिर भी एक पंचायत स्तर के पदाधिकारी, पंचायत सचिव इनकी बातों को अवहेलना कर रहे हैं। देखिए क्या चीज मामला है, तो जान लीजिए बिहार में, पूरे बिहार में लगभग सवा लाख, एक लाख बीस हजार से ऊपर क्या चीज है, पंचायत है, एक लाख बीस हजार से ऊपर पंचायत है, ठीक है। और इतने पंचायत में हम आपको बताते हैं, एक लाख बीस हजार पंचायत में से लगभग अभी मात्र उनासी हजार से अस्सी हजार पंचायतों में क्या हो चुका है, यानी कि उनासी हजार से अस्सी हजार पंचायतों में मात्र वार्ड क्रियान्वयन एवं प्रबंधन समिति का गठन हुआ है। वार्ड क्रियान्वयन एवं प्रबंधन समिति का गठन अभी मात्र इतने ही राज्य यानी कि इतने ही पंचायतों में हुआ है। और इस लिहाजा से आप जान सकते हैं कि चालीस हजार पंचायत अभी भी इस गठन से बाकी है। जिस गठन में हम आपको कह सकते हैं, इस गठन में मात्र यही होता है वार्ड सचिव का चुनाव, और उसके अलावा जो है ना कि पांच लोगों का सचिव यानी कि अलग अन्य पांच लोगों को कमेटी बना करके यह यानी कि गठन किया जाता है वार्ड क्रियान्वयन एवं प्रबंधन समिति। तो जान लीजिए यदि चालीस हजार पंचायत में जो यह चीज का गठन नहीं हुआ है ना, तो इसमें सबसे बड़ा राज जो है ना, तो इसमें सबसे बड़ा राज है तो यह पंचायत सचिव जी का मेहरबानी है। यह पंचायत सचिव जी का, चाहे कहीं के भी पंचायत सचिव जी है, अपने आप को एक सरकारी डीएम पदाधिकारी, डीएम लेवल के पदाधिकारी से भी बड़ा समझते हैं। यह जान लीजिए यह पंचायत लेवल के पदाधिकारी, इस चीजों को, यह बात में हम लोग को जानने की जरूरत है कि चालीस हजार पंचायत में जो यह चीज का गठन नहीं होने के कारण जो है ना, बाद बाकी जो उनासी से अस्सी हजार जहां पे गठन हो गया है, तो इन सब लोगों को भी इसका यानी कि नुकसान और इनका यानी कि क्या कहा जाए, इनका दुर्भाग्य अवस्था इन सभी लोगों को भी पड़ा हुआ है। किन के आधार पे, तो यह चालीस हजार लोगों को जो जहां पे चालीस हजार पंचायतों में जो वार्ड क्रियान्वयन एवं प्रबंधन समिति का जो गठन नहीं हुआ है, इसी कारण जो इतने लोगों का भी यह काम पे अटका हुआ है। और एक बात हम बता देते हैं, जो यह सत्तर से अस्सी हजार लोगों को, उनासी से अस्सी हजार लोगों को जिन जहां पे वार्ड क्रियान्वयन एवं प्रबंधन समिति का गठन हो गया है, उसमें से भी लगभग बीस हजार ऐसे लोग हैं, लगभग बीस हजार ऐसे डाटा इधर उधर थोड़ा मोड़ा हो सकता है, बीस हजार ऐसे जगह पे है जहां पे क्या खाता बदलने की प्रक्रिया नहीं आया है, खाता अभी तक बदला नहीं गया है। अब आप सोच सकते हैं कि यह बीस हजार लोगों जहां पे खाता नहीं बदला है ना, वहां से भी हमें यह बात पता चला है कि यहाँ के पंचायत सचिव जी बोलते हैं कि हमें कुछ पता ही नहीं कि खाता कब बदलना है, चाहे क्या करना है। जान लीजिए वहां के मुखिया जी को लेटर मिल गया हुआ है बीडीओ तरफ से, सभी जगह के मुखिया जी को बीडीओ साहब की तरफ से लेटर आ चुका है कि अब खाता बदलने की प्रक्रिया आप खुद से साइन मोहर करके आप दे दीजिए सभी को, सभी वार्ड सदस्य और वार्ड सचिव को, ताकि वो अपना खाता बदलवा ले। लेकिन कुछ पंचायत सचिव को अभी यह नहीं पता है कि वार्ड सचिव का चयन कब करना है, यह यह बातों को कुछ को यह भी नहीं पता है कि खाता बदलना है और इसके साथ साथ जो पांच अलग लोगों का जो चुनाव करना है कैसे करना है। तो यह सब एक प्रकार की बहाना है। क्या चीज के लिए बहाना है? तो यह सब जो मुखिया जी है अगर यह सब चीज का गठन कर लेंगे भाई तो अब कोई भी काम जो होगा तो वार्ड सदस्य को पास भी आज देना पड़ेगा। आज जब इस सब का गठन नहीं है तो ऊपर से न सरकार योजना को पास करेगा और न एक रुपया वार्ड सदस्य को देना पड़ेगा। तो यह सब मुखिया जी का बड़ा राज है, यह सब में मुखिया जी का बड़ा चाल है और उसी चाल को यह आगे चलाने का काम कौन करते हैं? तो पंचायत सचिव जी, ठीक है, पंचायत सॉरी पंचायत सचिव जी इसी मुखिया जी के चाल को आगे फेंकने का काम करते हैं। क्योंकि अगर कोई योजना का काम कराते हैं तो उसमें से दस प्रतिशत अगर बचत होता है ना, तो उसमें से पांच प्रतिशत हिस्सा किनका होता है? पांच प्रतिशत पंचायत सचिव जी का भी होता है। और यही पांच प्रतिशत के चक्कर में जो है ना अभी चालीस हजार पंचायतों में जो है ना यानी कि वार्ड क्रियान्वयन एवं प्रबंधन समिति का गठन नहीं होने दे रहे हैं। और इसका सबसे अच्छा उदाहरण सबसे यानी कि बराबर देखने को मिलेगा कि यह पंचायत सचिव जी किसी भी प्रकार के कोई भी काम होने नहीं देना चाहते हैं, ना चाहते हैं एक भी प्रकार के कि कोई योजना वार्ड सदस्य के पास जाए, वार्ड सचिव के पास जाए, सारा का सारा मुखिया जी के पास रहे, है ना। दस प्रतिशत वो मारे, पांच प्रतिशत इनको मिले, दो, दोनों व्यक्ति मस्त रहेंगे, दोनों व्यक्ति तंदुरुस्त रहेंगे। अब इस चीजों को मुहिम को आगे बढ़ाने के लिए हम तो यही कहेंगे, जिन जिन पंचायतों में अगर अभी तक गठन नहीं हुआ है वहां के सभी वार्ड सदस्य मिलकर के आप एक मुहिम चलाइए और बीडीओ स्तर पे यानी कि प्रखंड ब्लॉक स्तर पे, ब्लॉक स्तर पे आप जा करके क्या कीजिए, आंदोलन करने का काम कीजिए, धरना देने का काम कीजिए। और जान लीजिए इसमें जो सबसे पिछड़ा अगर कोई जिला है ना तो सबसे बड़ा पिछड़ा जिला हम पटना को मानते हैं। पटना के कई सारे प्रखंड में ऐसा है कि अभी तक सचिव का गठन नहीं हुआ है, गठन हो भी गया है तो खाता बदलने की प्रक्रिया नहीं पूरा किया गया है। तो इन सब चीजों का, इन सब चीजों का जो सिर का मोहताज किनको मिलना चाहिए तो पंचायत सचिव जी को, कि इतना अच्छे काम कर रहे हैं। अब इनकी सैलरी जो है ना अभी तीस हजार पैंतीस हजार है, इनकी सैलरी सत्तर हजार कर दिया जाएगा, तभी यह, तभी यह किसी भी सरकारी पदाधिकारी का बात को यह मानेंगे, नहीं तो ऐसे नहीं मानने वाले हैं। धन्यवाद, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, बाय बाय।